दोस्तों नमस्कार। किस्मत के रंग बड़े अजब गजब हैं। किस्मत चाहे वो राजनीति हो, चाहे समाज का कोई कार्य हो या कोई भी व्यावसायिक क्षेत्र। कहा जाता है कि अगर सितारे बुलंद नहीं हो तो फिर बुलंदियां पास आकर के भी निकल जाती हैं, क्योंकि आजकल समय चुनावी है। हरियाणा के अंदर विधानसभा का चुनाव है, पाँच अक्टूबर को मतदान होना है और आज नामांकन का अंतिम दिन है। सभी राजनीतिक दलों ने अपने कैंडिडेट तय कर दिए हैं। भारतीय जनता पार्टी ने भी कल की देर रात को अपने तीन कैंडिडेट अनाउंस करके नब्बे पूरे कर दिए, तो इधर कांग्रेस ने भी कल देर रात और आज सुबह होते होते पाँच छः सात सूचियों में अपने नब्बे नाम पूरे कर लिए। इस चुनाव के अंदर नज़ारा वो दिखाई दिया जो आज से दस बीस साल पहले हुआ करता था। दस बीस साल पहले टिकटों की ऐसी टकटकी होती थी कि अंतिम क्षण तक अंतिम क्षण तक टिकट की दौड़ होती थी। उन्नीस सौ सत्तासी का चुनाव, हालांकि छोटे थे, मुझे ध्यान है आज भी कि चौधरी हर्ष कुमार पहले टिकट लेकर के आ गए थे लोकदल बहुगुणा का, लोकदल बी का, हथीन विधानसभा क्षेत्र के लिए, और बाद में एंड टाइम पर सही तीन बजे जो नामांकन पत्र भरने का अंतिम क्षण था उस समय पर टिकट लेके आ गए भगवान शाह रावत, और पलवल की अदालत में उस समय नज़ारा देखने लायक था। खैर, इस चुनाव के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस ने उनके जो नेता हैं, कैंडिडेट हैं, भावी कैंडिडेट हैं, जो टिकट मांग रहे हैं, वो भागम भाग ना करें, यहाँ वहाँ दौड़ ना लगाएं, इसके लिए प्रयास तो पूरे किए। लेकिन आप देखें तो आज कांग्रेस की सूची आने के बाद भी बगावत जारी रही। अगले वीडियो में जिक्र करूंगा। अभी मैं आपसे बात कर रहा था कि किस्मत के सितारे अगर बुलंद हों तो बुलंदी मिलती है। आपसे इस वीडियो में इस बात का जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूं कि फरीदाबाद 86 की विधानसभा, फरीदाबाद 86 यानी कि फरीदाबाद की एनआईटी विधानसभा बहुत हॉट थी। कल देर रात को भारतीय जनता पार्टी ने अपना कैंडिडेट अनाउंस किया और जब कैंडिडेट अनाउंस हुआ तो लोग देखते रह गए। हालांकि संकेत कुछ ऐसे थे, राजनीतिक जो गलियारों में बात निकल करके आ रही थी, और मैंने भी आपको अपने एक वीडियो में आपसे बात शेयर की थी कि क्या देवेंद्र और नगेंद्र के बीच में कोई तीसरा भी हो सकता है। फरीदाबाद एनआईटी 86 की चुनाव की टिकट की जो दौड़ में थे, भारतीय जनता पार्टी की टिकट की दौड़ में सबसे प्रमुख थे नगेंद्र भड़ाना, यहाँ के पूर्व विधायक। 2009, 2014, 2019 तीनों चुनाव लड़े नगेंद्र भड़ाना ने और 2014 में इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर वो विधायक बने। आगे बताऊंगा नगेंद्र भड़ाना का पॉलिटिकल सफर आपको, लेकिन जो बता रहा हूं कि नगेंद्र भड़ाना प्रमुख कैंडिडेट थे।
बाद में नाम चला केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर के सीनियर डिप्टी मेयर, निवर्तमान सीनियर डिप्टी मेयर बेटे देवेंद्र चौधरी का। देवेंद्र चौधरी का नाम आया और देवेंद्र चौधरी ने एक दो बार एनआईटी 86 के क्षेत्रों में अपने साथियों, दोस्तों, समर्थकों से बैठक भी की और मतदान की वोट भी मांगे। एनआईटी 86 के लोगों के साथ संपर्क में भी थे। मैं आपको बता दूं कि देवेंद्र चौधरी का और एनआईटी 86 का लोकसभा चुनाव से ही कुछ नाता जुड़ा था। लोकसभा चुनाव का दौर था, देर रात की बात थी, देवेंद्र चौधरी मेरे से ही बात कर रहे थे, तो उसमें कह रहे थे कि एनआईटी 86 का जो परिणाम होगा उसको देख करके जो वहां के विधायक हैं, कांग्रेस के विधायक नीरज शर्मा, जो अब पूर्व विधायक हो गए क्योंकि हरियाणा की विधानसभा भंग हो गई है, तो कह रहे थे कि नीरज शर्मा के पैरों तले जमीन खिसक जाएगी और वही हुआ। एनआईटी 86 के अंदर लोकसभा चुनाव में कृष्णपाल गुर्जर बड़े अंतर से चुनाव जीते और यहां पर चुनाव बड़े अंतर से हार गए महेंद्र प्रताप। और तभी से ऐसा लगता था कि शायद तिगांव नहीं तो फिर एनआईटी की तरफ निगाह है देवेंद्र चौधरी और कृष्णपाल गुर्जर की। और इसलिए हमने आपसे कई बार कहा था कि फरीदाबाद एनआईटी 86 के लिए या तो कृष्णपाल गुर्जर के बेटे देवेंद्र चौधरी और या फिर नगेंद्र भड़ाना, इनमें टिकट रह सकता है। हालांकि मैं आपको बता रहा था कि एक वीडियो में हमने भी कहा था कि अगर ये दोनों नहीं तो तीसरा कौन, तो तीसरा हुआ। चुनावी जो टिकट की लड़ाई थी, जो मैं आपसे बता रहा था कि किस्मत के खेल निराले हैं, अलग हैं। दो दिन पहले नगेंद्र भड़ाना गदगद थे, बता रहे थे कि मेरी लगभग हो गई है। और कल जब नाम घोषित हुआ, कल जब नाम घोषित हुआ देर रात को, तो मैं तो यही समझूंगा कि नगेंद्र भड़ाना के पैरों तले भी जमीन खिसक गई होगी। सतीश फागना को यहां पर टिकट दिया गया भारतीय जनता पार्टी का। सतीश फागना पार्षद रहे हैं नगर निगम के, अब नगर निगम भंग गया आजकल। और सतीश फागना को टिकट मिलने के बाद में भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट अनाउंस होने के बाद में राजनीतिक क्षेत्रों में कई प्रकार की चर्चाएं चल पड़ी, कई प्रकार की चर्चाएं। सबसे बड़ी चर्चा ये हुई कि आखिर कृष्णपाल गुर्जर के बेटे को टिकट क्यों नहीं मिला, नगेंद्र भड़ाना का टिकट किसने कटवाया, कौन कौन सा खेल हुआ एनआईटी के अंदर, और सतीश फागना को टिकट दिलवाने में भारतीय जनता पार्टी के कौन से नेता का वरदहस्त रहा, खासकर ये जरूर। चुनाव है, चुनाव के अंदर आज नामांकन हो जाएंगे, सतीश फागना भी अपना नामांकन कर देंगे और नगेंद्र भड़ाना भी अपना नामांकन कर देंगे। वो पहले से ही कहते रहे हैं कि अगर टिकट नहीं मिला तो निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। लेकिन जो मैं आपको बता रहा था कि इस किस्मत के जो खेल हैं, अगर किस्मत के सितारे बुलंद ना हो तो फिर सारे सितारे ढीले हो जाते हैं।
अब चुनाव होगा, चुनाव में कैसा होगा, क्या होगा, किसकी हवा चलेगी, किसकी हवा निकलेगी, ये सब तो समय बताएगा। लेकिन फरीदाबाद एनआईटी 86 विधानसभा, जहां पर नीरज शर्मा कांग्रेस के विधायक थे, अब कांग्रेस के कैंडिडेट हैं, और उनके मुकाबले में भारतीय जनता पार्टी के सतीश फागना हुए। तीसरे बीच में आएंगे नगेंद्र भड़ाना, कैंडिडेट तो और भी होंगे, कैंडिडेट तो करामत अली भी होंगे और कैंडिडेट बिट्टू बजरंगी भी होंगे, लेकिन जो प्रमुख नाम रहेंगे ये तीन रहेंगे। अगली वीडियोस में आपसे लगातार चर्चा किया करेंगे। लेकिन जो मैं आपको बता रहा था कि राजनीति के अंदर भी, चाहे समाज नीति हो, चाहे व्यापार हो, कारोबार हो, कहीं पर भी किस्मत के सितारे सबसे आगे होते हैं। नगेंद्र भड़ाना जो 2019 के चुनाव में बड़ी आसानी से टिकट ले आए थे भारतीय जनता पार्टी का। नगेंद्र भड़ाना का आपको बता दूं कि 2009 का विधानसभा चुनाव वो इंडिपेंडेंट लड़े थे, निर्दलीय, और निर्दलीय चुनाव लड़ते हुए वो दूसरे स्थान पर रहे थे 2009 के चुनाव में। 2014 के चुनाव में नगेंद्र भड़ाना को इंडियन नेशनल लोकदल ने अपना टिकट दिया, कैंडिडेट बनाया और नगेंद्र भड़ाना चुनाव जीत गए, विधायक बन गए। विधायक बनकर के उनका मोह भंग हो गया बीच में ही, और बीच में ही उन्होंने छोड़ करके इंडियन नेशनल लोकदल का साथ कम दिया, बीजेपी का साथ ज़्यादा दिया। 2019 के विधानसभा चुनाव में नगेंद्र भड़ाना को भारतीय जनता पार्टी का टिकट मिल गया और उस चुनाव में यानी कि 2019 के चुनाव में नगेंद्र भड़ाना थोड़े से वोटों से चुनाव हार गए, लगभग 2200-2500 वोटों से। और अब वो चौथी बार चुनाव मैदान में उतरे हैं। किस्मत के सितारों ने उनको टिकट में तो मात दिला दी। चुनावी माहौल में क्या होगा, चुनाव जब चलेगा तो उनका क्या होगा, 5 तारीख को जब मतदान होगा तो नगेंद्र भड़ाना के पक्ष में क्या माहौल होगा, और या फिर नीरज शर्मा और सतीश पोसवाल, सतीश फागना कुछ करेंगे। 8 तारीख को तय होगा कि कौन विधायक एनआईटी 86 का। लेकिन ये जरूर है कि टिकट के जो दाव पे चले भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने राजनीति के कई मामलों को, राजनीति के कई फलसफों को सामने ला करके उजागर कर दिया। आपको क्या लगता है कि एनआईटी 86 में कौन सा खेल हुआ होगा? आपको क्या लगता है फरीदाबाद एनआईटी 86 का चुनाव का मुकाबला कैसा रहेगा? त्रिकोणीय होगा या भाजपा कांग्रेस में होगा या कांग्रेस आज़ाद में होगा? चुनावी मुकाबला किस प्रकार का रहेगा? और आपको क्या लगता है कि इस चुनाव के अंदर कौन फतेह करेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।